इंडियन रेल करोड़ों भारतीयों की लाइफलाइन है। हर दिन करोड़ों लोग अलग अलग ट्रेनों से सफर करते हैं। ट्रेनों से सफर को अन्य की तुलना में काफी ज्यादा सेफ सफर माना जाता है, लेकिन भारत की लाइफलाइन को अब किसी की नजर लग गई है। पर्दे के पीछे कोई दुश्मन है जो ट्रेनों को बार बार टारगेट कर रहा है। कोई तो है जो रेल से मौत के खेल की साजिश रच रहा है। देखिए, Kanpur से लेकर अजमेर तक में ट्रेन को बेपटरी करने की बड़ी साजिश सामने आई है। Kanpur में रेलवे ट्रैक पर सिलेंडर मिलने के बाद अब राजस्थान के अजमेर जिले में रेलवे ट्रैक पर अलग अलग जगहों पर करीबन एक क्विंटल के सीमेंट ब्लॉक मिले हैं। देखिए, यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि पिछले छह दिनों में इंडियन रेलवे के साथ पांच ऐसी घटनाएं हो चुकी हैं। पिछले छह दिनों में दो पत्थरबाजी की घटनाएं, तीन रेलवे ट्रैक को डीरेल करने की कोशिश हुई। हालांकि अब तक दुश्मन अपने मंसूबों में कामयाब नहीं हो पाए, लेकिन ये भी हकीकत है कि कोई तो है जो रेल से मौत का खेल खेलना चाह रहा है। इन छह घटनाओं के अलावा रेलवे में इस साल कई ऐसे हादसे हुए जहां ट्रैक पर कुछ रखे होने की वजह से ड्राइवर को इमरजेंसी ब्रेक लगाना पड़ा या फिर ट्रेन जो है वो बेपटरी हो गई। केवल राजस्थान में एक महीने में तीसरी बार ट्रेन को बेपटरी करने की साजिश हुई। इससे पहले 28 अगस्त को बारां के छबड़ा में मालगाड़ी के ट्रैक पर बाइक का स्क्रैप फेंका गया था, जिसमें इंजन बाइक के कबाड़ से टकरा गया। हालांकि अब इन साजिशों से पर्दा उठाने के लिए जांच तेज हो चुकी है। आपको बताते हैं बीते छह दिनों में भारतीय रेलवे के साथ आखिर क्या क्या हुआ है। देखिए, 4 सितंबर 2024 की बात करते हैं। वाराणसी स्टेशन से रवाना होने के कुछ ही देर बाद लखनऊ से पटना जा रही वंदे भारत एक्सप्रेस पर हमला हुआ। वंदे भारत ट्रेन पर पत्थर फेंके गए, इससे ट्रेन की खिड़कियों को नुकसान पहुंचा और लेकिन गनीमत ये रही कि यात्री या कर्मचारी कोई भी जो है वो घायल नहीं हुआ। अधिकारियों ने इस घटना की पीछे के कारणों की जांच शुरू कर दी है। अब 5 सितंबर 2024 की बात करते हैं। रांची से पटना जा रही वंदे भारत एक्सप्रेस को झारखंड के हजारीबाग में इसी तरह से निशाना बनाया गया। ट्रेन पर पत्थर फेंके गए, जिससे कई खिड़कियों को नुकसान पहुंचा। रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने एक एफआईआर दर्ज की और इस पत्थरबाजी वाले पैटर्न की अब जांच शुरू की गई। उसके बाद 5 सितंबर 2024 की बात करें तो शाम को कुरुवाड़ी रेलवे स्टेशन के पास एक बड़ा हादसा होते होते बचा। एक सिग्नल पॉइंट के पास ट्रैक पर जानबूझकर एक फाउलिंग मार्क स्लैब रखा गया था। हालांकि लोको पायलट की सूझबूझ से जो है ट्रेन को रोक लिया गया और हादसा होने से बच गया, लेकिन तुरंत अधिकारी वहां मौके पर पहुंचे। अधिकारियों ने जो है उस पत्थर को वहां से हटाया। जांच पड़ताल जो है इस पूरे मामले की शुरू कर दी गई। ठीक इसी तरीके से दो दिन बाद यानी कि 7 सितंबर की बात करें, जबलपुर सुपरफास्ट एक्सप्रेस के दो कोच संदिग्ध परिस्थितियों में जबलपुर स्टेशन के पास डीरेल हो गए। और कुछ इसी तरीके की घटनाएं जो है पिछले छह दिनों में लगातार हुई, जिसके बाद कई सवाल खड़े हुए कि आखिर ऐसे कौन से लोग हैं जो लगातार ये कोशिश कर रहे हैं कि इन ट्रेन में जो है हादसे हो सके या फिर लोग जो है इन हादसों का शिकार हो सके। हालांकि अब एनआईए जो है इस पूरे मामले में जांच पड़ताल कर रही है।
News18 India चौपाल, एक ऐसा मंच जहां जब जब बात निकलेगी तो सिर्फ दूर तक नहीं बल्कि दुनिया के कोने कोने में जाएगी, क्योंकि इस बार बात होगी भारत के वैश्विक महाशक्ति बनने के लक्ष्य पर। सरकार, समाज, सेलिब्रिटी और स्पोर्ट्स स्टार्स के साथ News18 India चौपाल देखिए सिर्फ News18 India पर।